हेलो बच्चो मैसेल सचीन कुमार आज हम पढ़ेंगे फिजिक्स का दुसरा लेक्टर जैसा कि मैंने आपको पिछले लेक्टर में लाइट चेप्टर का इंटो रक्षन दिया था लाइट है क्या समध्या था चाड़ पांच पॉइंट लाइट के स्पीड के बाड़े मनें ड आज का टॉपिक है प्रकास का स्रोथ प्रकास की स्रोथ इंगलेशन इसको बोलते हैं स्वोर्स आफ लाइट पहला तो हो जाएगा प्राकर्तिक स्रोथ पहला हो जाएगा प्राकर्तिक स्रोथ पहला हो जाएगा प्राकर्तिक स्रोथ इसमें कोन आ जाएगा तैसमें आ जाएगा आपका शुर और दूसरा हो जाएगा चंद्रमा का सकते हैं हलाकि चंद्रमा के पास अपना प्रकास नहीं होता है यहां शूर्ज के प्रकास के काड़ा ने चमकते है इसको आप और अच्छे से जग्रॉफी के लेक्टरें और कटेमें मिलता है और चॉरान को न आपने बनाया है यह प्राकिर्तिक या इसका निर्वान खुद से हुआ है कि दो शूराष के मिलने वाला प्राकरतिक है चंद्रमाहन से लोगोर्ळ पयुक्त है कि प्राकरतिक है प्रकार है जिसको बनायेगा जैसे कि लेन्द क्या सकते हैं लंच कह सकते हैं लाडएन ख्या सकते हैंल प्रकास के मात्य यानि प्रकास प्रकास पुरी तरिक से और आप तोर्च को ऑन के तो लाइट जो है पूरा पूरी क्या हो जा है पार दर्सी पदार्थ कौन कौन इसका एक्जामपल होगा तो भौसाड़ा इसका एक्जामपल है जैसे आप किसी वाइट पेपर को लिजिए ठीक है जिसको पूरा आड़ पार लगगा देख़ड़ा उसके आप लाइट को आण किजेगा तो लाइट पूरा-पूरी आड़ हो जाएगा और बहुत साड़ एक्जामपल है पार दर्सी पदार्थ का द्रेदर इसके वाड़े में समझाएंगे दूसरा है आप पार दर्सी नाम से ही पता चल रहा है किसी भी चीज़ क्या कि अलाग जैसका मिनिंग क्या है नहीं यह से माली लकड़ी लकड़ी को अगर अरे लकड़ी यांद जो john ले एक कास कीट आसखिषा प्रावर्तय कर देगा तो कुछ को अबस्वसित कर लएगा देक्थ दो ही यहां हो सकता है या पिर तीन या त प्रकास का प्रावर्तान sticking आप मिरर को उपर light को on किये तो क्या होगा मिरर के बाहर प्रकास नहीं जाएगा टकडा के लोड़ जाएगा शबने यह वह यहां पर गया वह आप छाया बनाया आप किसी को चिरहाने के लिए या फिर किसी को मजाक्ष वापू यह वह यह वह अला मतलब की पूर्शन सब ने किया है ठीक है अब आते हैं टॉपिक पे अब जैसे एक समाले का अब कपरा सुखाड़ें धूप में अपने अपना धोके कपरें डाल दिया अब उसमें क्या होत प्रकास का या तो प्रावर्तन होगा नहीं तो आप वर्तन में है तो आड़ पर्वे नहीं होने देगा इसलिए व्यसा पतार जो अपने से होके प्रकास को बाहर नहीं जाने देता है उसे अपारदर्सी पदार्थ कहते हैं ठीक है अपारदर्सी में लकड़ी हो जाएगा लोहा हो जाएगा एलुमुनियम हो जाएगा फैन हो जाएगा घर हो जाएगा इसे घर आपका घर है ठीक है आपके 20 लीटर बनाए है खिरकी बनाए लेकिन आपका एक ऐसा दिवाल है कि आपका दिवाल है वह लाइट को क्या किया आप स्वर्शित कर चुका है अब जैसे दीन में मौली की टेंपरेटर चला गया चालूस प्रैटिस पैटालूस तो रात को ठेंड होगा फिर भी आप करोंगर में करन क्या है तो जैसा कि मैंने पहले आपको सम्झा कि या थो प्रावर्तन कर देगा या तो अपवर्तन कर देका अजनी तो अंस्वसन खड़ेगा तो उल्स गेंशाक है तो ईक वह जिए पार्दर्सी पदार्थ एक हो गया ऑपार्दर्सी पदार्थ पाण भाशी पाढ़ञ्वाशी कीशको कहेंग parler नाम jug पता चल रहा है पाढ़ञ्वासी में अपलाव जिस्टे कुछ-कुछ मात्रा में लाइट बहार दया, कुछ-कुछ मात्रा में आप देख सकते हैं, जैसे माल लो कि एक कागाज है, जिसको तील में ऐसे भिंगा दीजी, अर तब उसको देखिए, त्वथा दोनला दिखाई देगा आपको, जैसे कोई ऐसा पॉलिथीन लेज आप दर्सी पदार्थ, और एक हो गया, 100% purity ने देखिया, कुछ परसेंट कमी जरूर होगा, उसे को हम लोग कहते हैं, पाढ़ भासी, हलका सा दूंदला, जैसे आप किसी पुस्टर को देखेंगे, पुस्टर क्यार पर देखेंगे, तो दिखेंगे के सामने में दो लोग हैं, लेकिन दू लोग exact ने बता सकते कि उनको face पे क्या है, नहीं है, कहां पे cross लगा है, वो आप exact नहीं बता सकते हैं, तो उसको हम लोग पढ़ते हैं पाढ़ भासी में, तो आज की lecture में हमने पढ़ा प्रकास के सुरोत के को बाड़े में प्रकाश के माध्यम के बाड़े में सुरोत में हमने पढ़ा प्रतिविम्भ के बाड़े में कैसे बनता है अप्रकार का होता है और बाकी टॉपिक्स को भी टिटेल्स से हमनों डिस्कस करेंगे आज करिए धन्यवाद